हेलो एब्रिवन कोलेज केमपर्स के यूटूब चैनल पर आप सभी का स्वागत है तो कैसे आप सभी सब ठीक ठाक है सांदार है जांदार है बताइएगा तो देखिए हम जिस पल का इंतियार कर रहे थे वो घड़ी या पी वो पल अब हमारे सामने है तो इस पल को हम इस प्र आप देखिए जैसे कि आप सभी को पता है कि कल क्या था दस फरवरी था ठीक है तो इसमें क्या हुआ था कि कल जो है जारकन केबिनेट में कुछ मीटिंग हुआ था इस मीटिंग में क्या हो गया कि बहुत सारे प्रस्ताव को पास किये गये थे जो कि बहुत समय से तो जिसमें से जो है एक हम लोगा क्या है एक हम लोगा था जारकन टेट तो जारकन टेट का जो है एक जो मसला था ये बहुत दिन से रुका हुआ था यानि कि एक नया नियावली की बनने की बात थी एक्चरी आप सभी को पता है कि 2019 में जो है रघुबद दास के समय जारकन टेट समन्दित एक नयावली बनी थी लेकिन कुछ कारण से क्या हो गया था कि इसमें कुछ तुरूटियां पाई गई कुछ दोस पाया गया जिसके कारण इसे बदलना ज़रूरी था और साथी साथ ज जब यह नयावली बना था यानि कि रघुबद दास के समय है तो उसमें जो है यह बता गया था कि भारत के कोई भी नागरिक जो है जारकन टेट का एक्जाम दे सकता था जो की एक मुझे लगता था कि वह था से कुछ तूटी थी उसमें ठीक है क्योंकि आप सभी को पता है जो कि इस बार इस नयावली में मुझे दीक रहा है तो चलिए आज अभी हम लोग क्या करेंगे एक बिश्त्रीत रूप से जो नयावली में क्या-क्या बाते की गई है इन सभी चीजों को देखेंगे और परखेंगे कि क्या और किस प्रकार से यह नयावली जो है हमारे इस या पिर जियों करतियों है तो चलिए यह जो नयावली बना गया यह टोटल 6 पन्यों का है तो इसको हम लोग क्या करेंगे बहुत अच्छी तरह से एक-एक बारेकियों से इसको हम देखेंगे और देखेंगे अगर आप लोग कुछ भी डाउट होता है या पिर अगर आप कि कुछ भी तरह का वीडियो लाया जाए तो आप लोग कमेंट सेक्षन में लिखिएगा और एक बात जोरगी सुचना यह है कि इस वीडियो को सुरू करने से पहले मैं आप लोग को बता देना चाहता हूं कि हमारा यह जो चैनल है यह क्या करता है यह जो है जारकन ट्रेट संबन्रेट ज़ो एकजाम गोता या जारकन का पर लेती है इसका तैयारी किरा सब्सक्राइब करते हैं तो एक बार आप लोग अगर मन से क्लास करना चाहते हैं तो आप हमारे इस सेजूर सकते हैं और अभी भी जो है पेड़ कोर्स हमारे यहां पर चल रहा है तो इसके बात हम बाद में करेंगे चलिए अब हम जो है इसको देखते हैं बहुत अच्छी तरह से तो चलिए सुरू करते हैं अभी का वीडियो तो ध्यान से देखिए इसमें क्या बोला गया है तो देखिए जहरकन तो लिए जारकरिण सिच्चक पातेरताः प्रिच्चा संसोधन नियावली 2021 अब लेकिन इसमें कुछ चीजों को, कुछ पॉंच को बदलाव किया है इसलिए इसको क्या क्या गिया, इसको जो संसोधन नियावली इसमें बताया गिया है बात के लिए अब देखिए नियावर 2022 के गठन की सुविकिर्ति के संबन में यानि कि इसको जो है क्या किया गया केबिनेट मिटिंग में इसको पस्ताओं को पास कर दिया गया है ठीक है अब चलिए हम लोग देखते हैं एक एक चीज़ के बारे में कि इसमें इंप्रोट्रकन किया है तो देखिए हैं आप सभी को पता होगा तेयक है आप समी पता है कि जार्कन जो है जब से जार्कन बना गठन हुआ जार्कन का तब से केवल जो है क्या हो गया हमारे केमायत दो बार ही टेट हुआ था कब कब हुआ था तो एक वा था 2012-13 और एक वा था 2015-16 में हुआ तो लेकिन लेकिन आप लोग का पता है कि क्या होता है राइट टू एजुकेशन एक 2009 के अनुसार जो कि एक अप्री 2009 में क्या हुआ था लागू हो गया था इसको पास करा गया था पर जो है कोई भी सरकार ठीक धंग से पांट साल नहीं ठीक पार पता था तो कैसे अप लोग यह लोग टेट लेंगे यह भी बात एक तो आ रहा था लेकिन क्या हुआ कि 2013 में एक एक्जाम हो गया था जारकन टेट का और 2016 में भी एक्जाम हुआ था ओके तो देखे एक्जा ज्यान समदित भाते हीby हम यहां पर बात में करेंगे अब देखिया इसमें कहा गिया है अब देखी इसमें क्या लिखागिया है एक चीज इसको आपको ठीक द शरक्या रेए इस और देखे ऑ यानिकी इसमें अगर आप लोग पास करते हैं तो आप सरकार को यह नहीं बोल सकते हैं यह डिमांड नहीं रख सकते आपको जोग देना ही पड़ेगा बात को क्लियर से समझो क्या बोला गया है? इसमें बोला गया कि किवल मात्रे अहंग परिच्छा है यानिक बस एकजाम करन कि ठीओ बन से देकूप og herbs अब अठीटा आरहा होगा कि क्या बियाड वालों के लिए क्या हो या पर होना चाहिए ऑपर प्राइमरी बच्चे के लिए प्राइमरी अच्छी सब्संस्द्र होता है चाहिए तяг lower primary से करते हैं और higher primary के बात करेंगे तो यह होता 6 to 8 ओके तो आप सभी को यह पता है कि 1 to 5 कौन कर सकते हैं यह कर सकते हैं यह जो DL8 बारे कर सकते हैं ठीके इससे पहले क्या होता था कि जो भी B8 बाले बच्चे थें ध्यान से सुनेगा जो भी B8 बाले बच्चे थें वह जो है 6 to 8 का एक्जाम में नहीं बेड़ सकते थें लेकिर क्या हुआ कि 2018 में ठीके दिनांग देखें यहाँ पर लिखा गिया है दिनांग कव 286 2018 में माननिय सकते हैं अब देखें कि अब आप लोग बोलेंगे कि 2008 का एक्जाम दे सकते हैं हाँ वह तो सकते थे लेकिन उसके साथी साथ कर्चा एक से पास तक जो एक्जाम होता है उसमें भी उब्सक्राइब सब्सक्राइब यानि आप प्इसके मानने था है अब क्या हो गया अब यह इसमें बेड़ वाले बच्चे भी इसमें बेड़ सकते हैं बात के लिए अब देखिए अब क्या है कि अगर आप आप लोग 5 साल था फिर बाद में बढ़ा कर इसको सात सा चाइब है जो यहां उसके तर्कसंगत क्या करना पड़ा जारđकन को भी ज segu यहां कि एकगिसyahं होगा उसको भी टाइड इहां Вас होता है जो यानिकी स्कार कर दिया तो ऑफी एक आजीबन करदयान से अभी आप लोग जो रेटका जो भरिकरसन होगा वह लाइप टाइम हो जाए कप लाइब नहीं कंगे अगर आप लोग एक टेट पास करते हैं तो इसका वेलेट कितना होगा इसका लाइप टाइम अभी हो जाएगा बात के सुचना को देख तो देखेंगे इस अधिशार्प म नियावली 2022 कही जाएगी बात के लिए दूसरा नमर पॉइंट में लिखा गया है कि इसका विस्तार संपून राज्ये में होगा जो की सबसे लिखा गया कि जारकन सिच्चक पातरता परिचाज नियावली 2019 के बिभी ने प्रावधानों में निमलेखीत द्वारा प्रतिस्तापित किया जाता है यानि कि अब देखिए आप लोगों यहां पर दो चीज मिल रहा हुगा कौन कौन सा चीज तो देख सकते हैं एक था आपका बरतमान प्रावधान और एक है पतिस्तापित प्रावधान बरतमान प्रावधान मतलब क्या होता है कि अभी जो लागू है और पतिस्तापित प्रावधान के मतलब क्या हो रहा है यानि कि जो नियू बनाये गया यानिकि इस नियावली के ताद इसको लाये गया है तो की कुछ बहुत सारे सब्यट को बढ़ाया गिया तो कौन-ब इत्यास होगा भुगोल । समाच सास्त्र ब्यापार अध्यान को इसमें लगाए गया सब्सक्राइब तो अभी कितना हो गया अभी इसको तीन गंटा दिया गया और अंग्रेजी का सब्सक्स की लिए अब जो यह में क्या लिखा गया है हम लोग आगे देखते हैं देखी एक बाद वीडियो थो लंबी हो सकती है लंबा होने दीजी लेकिन एक एक जानकरी आपको यहां मिलेगा 100 परसंट जानकरी मिलेगा इसलिए घबराई यह मत तो देखी क्या है नेक्स्ट बता गया है गणी सिछक के ल पहले क्या था पहले जो है गनीत से से और आता तके मिन से नंबर यानिक भीजान का शोक आपको श्राइन नंशायन लेट तो वह बात था अब देखिए नेक्स्ट क्या है अब जो है इसको लागू कराए जाएगा यान की नियू नियावली में 2022 के तहद इसमें गनीत 50 नमर का पुछेगा और बिग्यान आपको बिग्यान को अगर लेना चाहते हैं तो क्योंकि उसमें टोटल हन्डेट नमबर है तो दो आपको लेना पड़े कोई भी अब क्या है आपको इतियास को पहले 50 नमर बटा गया था भूगोल को 50 राजनितिक सास्तर को 50 अर्द्र सास्तर में 50 और स्रमाज सास्तर में 50 तो इसमें लें लें सबस чув ocean का ऊकिब हाुआ कोई बीर काई यह सMM कोछ चीज नेया एक्षटा जोड़ा गिया है और rival और अपका चीज में किया आप जब तके यानि कि इस i7 अडेक्ट कर सकते हैं आगे क्या क्या वह nominee इंट अब देखिए अब देखिए नियम 6 यानरा यहीं बताया है कि आप लुण इसमें बताया बच्चे जो है जारकन प्रैट का में रहते हुए इस fanating नियकान बातों गया है इसमें यह बोला गया है के मेंटिक का मुझे लगा लिए में जहरकन टेट का exam दे सकते हैं प्लस क्या होना चाहिए कि सेचनिक सस्तान से उती होना ये तो बात सही है लेकिन इसमें क्या बोला गया है इसमें ये भी नोट किया गया है कि अभयाति को इस्तानिय रिती रवाज भासा और परिवेश का ग्यान होना अनिवार ये होना चाहिए यानि कि एक रिजिनल लिंग्वेज का exam होगा उसमें तो पास करना ही पड़ेगा ठीके साथी क्या बोला गया है साथी आपको ये बोला गया है कि आपको जो है इसी राज्य से यानि कि जारकन से ही आपको क्या करना है इसमें ये बोला गया है कि अगर आप जेनरल है तो ही ये नियम आप पर लागू होगा जानते होंगे लेकिन जो भी रिजर्बेशन में है यानि कि सितिल रहेगा ये क्या रहेगा ये सितिल रह येम इसको रोका जाए घ धिक इसके लिए यानि कि फीक कि ये नियम उसके लिए माननीती होगा तो किल ये इक लिए माननी ओगा kevail वोग जो जेनरेल कास्ट से आते हैं घ्यक जो मतब जेनेर कास से आते हैं उन पर ही यह नियम लागू होगा कौन से नियम यह है कि आपको जो है 10 क्लास और 12 क्लास दोनों कहां से पास होना कंपल सरी है आपको पास होना कंपल सरी है जारकंड से पास होना कंपल सरी है अब चलिए हम आगे देखते हैं अब हम लोग देखते हैं नियम साथ को देखते हैं तो देखिए नियम साथ में क्या बोला गया है यह हम लोग देखते हैं तो देखिए नियम साथ में हम लोग को कितना पतिशत अंग लाने से हम लोग पास होंगे यह सब चीज के बारे बता गिया है तो देखी, समाने जाती में क्या क्या गिया है, समाने जाती क्या जो है, इसमें जो पत्तिक खंड, देखे, इसमें एक चीज इस पर नया लाया गिया है, एक नया जोड़ा गिया है, कि आपको जो है, क्या करेगा, आपको जो है, हर एक सब्जेक्ट में पास करना कमपल सरी है, तो देखिए पहले जो भी एकजाम होता था उस में कि अब उवर्ल पास आपको होना था 60 परसंड में लेकिन अब क्या किया गया अब आपको अगर माली जे पसंद लाना पड़ेगा जो OBC के हैं यान कि BC1 BC2 दोनों के लिए 35 पसंद रखा गिया है या फिर EWS यानि कि आर्थी ग्रूप सी कमजोर बर्ग के बच्चों को 35 पसंद रखा गिया है और दिभ्यांग डिसेबिलेटी जिसके पास जो भी है वह 30 पसंद रखा गिया है लेकिन पस्टे बच्चे या फिर जो इडेवल्यूस के बच्चे इसको क्या करना पड़ेगा उनको जो है 55 पसंद में लाना पड़ेगा और दिभ्यांग बच्चों को 50 पसंद आपको लाना कमबल सरी है यानि कि यह जो खंड है इसमें जो है आपको हर एक सब्जेक्ट में ती या खंड लीजिए कि आप एक सब्चनमें फूल नम्बर लेका आते हैं यानि कि मालते 50 नमरे में में 50 नमरें तो 50 नमरे यह जआते हैं तो आप फेल हो सकते हैं तो यह सब्जेक्ट में क्या करना पड़ेगा हर सब्जेक्ट कि हमें आपको पास होना जरूरी है है तो चलिए अब आगे देखते हैं कि आगे में क्या बताया है अब देखे है आठ्वावा नम्र पॉइंट में लिखा गया कि पहले जो यह सथ साल के बदले आजीवन रहेगा यह तो बात हम आपको पहले से कर चुके थे घा अब देखे इसमें कुछ इसी important चीज नहीं लिखा गया है अब आगे देखते हैं तो अब चलिए हम लोग कुछ क्या करते सिलेबर्स को देख लेते हैं यह कहां से किता नमर के question पुछा जाएगा ठीक है 125 और 6-8 दोनों को देखेंगे किता नमर पुछा तो देखे यह हमारा वीस नंबर करेगा विस कोशन रहेगा तो यह पहले था बरतमान प्रभाधान था अब पतिस्तापीत प्रभाधान तो देखें बरतमान प्रभाधान को नहीं देखते हैं तो कुछ-कुछ देखें जो इंपोर्टन रहेगा यानि कि हमें इसे लागू करना है यह लागू हो जाएगा पतिस्तापीत प्रभाधान लागू होगा तो इसी को देखते हैं टाइम बेकर जा रहा है ठीक है तो देखिए क्या लिखा गया है कि जो सीडीपी है सीडीपी कित टीचर होगा तो उद्दू में आपको 20 कोसन मिलेगा देखने को मिलेगा और अंग्रेजी आपको 20 कोसन मिलेगा तो यानि भी इसमें भी आपको कितना को रहेगा 40 कोसन रहेगा 40 नंबर का ओके अब देखिए सबसे इंपोर्टन बाद क्या है यह बात यह है कि पहले भाई ठीके जो पहले था जो जन्जातिय भासा जो होना था यानि कि जो रिजिनल लेंग्वेच होगा वह पहले 20 नंबर पस्तावीत किया गया था तो अभी इसको बढ़ा करें कितना किया गया इसको 40 कोसन पूछेगा बहुत इंपोर्टन हो जाता है और इसमें तो आपको पास ह नहीं है इसमें भी आपको क्या करना ही पड़ेगा गनित पहले कितना था गनित और इभीस जो है पहले 6060 कोसना रखा गया था लेकिन अब इसको रिडियूस करके 50-50 कोसना रखा गया है यानि कि अगर आम लोग इसको ओभर विव देखें तो किसमें कितना नंबर है इसको हुए देख लेते हैं तो देखिए by इंघी पिलस ये कितना हो जाएगा याइब को करके लेंगा तो वह सबढ़ेंगां तीन गंटा तो यानि कि 180 मेरिट में 200 कोशन बनाना है यानि कि कितना इस पीड से ध्यान से देख लीज़ेगा अब देखिए मेट्स में अगर अगर पूराना अगर रटा रटायर अगर नियम से बनाइगे तो आप लोग जो है पचास कोशन बनाने में आप लोग का हालत खरा है तो यह होगी हम लोग का कैसी अब देखते हम लोग अपर प्रैमरी का यानिके 628 के लिए और तो दिखे नेगे हम लोग का जो पहला हो जाएगा सीडीपी तो सीडीपी भी पहले किया है पहले 25 नंबर पस्तावित था आप इसको ड्यूज करके 20 कर दिया सब्सक्राइब है भासाओं में पहले क्या था पहले 50 नमर क्या चालिस नमर क्या गिया है तो यानि कि क्या रहेगा हिंदी प्लस इंग्लिस रहेगा और किसी का होगा तो उर्दू कोई तो अगे देखते हैं आगे क्या है तो देखिए इसमें वी जनजाती भासा रखा गिया है तो देखिए जनजाती है वह से पहले 25 से मरता तो उसको बढ़ा कर कितना गया गया है ठीक है यानिकि science teacher बनने के लिए आपको किता नमर का एक्जाम दना पड़ेगा आपको देरसो नमर का अभी भी देखिए देरसो नमर कई है लेकिन मार्क्स में कुछ कटोती किया गया है यानिकि पहले जो है अब देखते हैं हम लोग social science teacher के लिए क्या रखा गया है यह भी हम लोग देख लेते हैं तो देखिए अभी इसको जो है 150 नमर ही रखा गया है इसक TOP 3 को ही आपको चुनना है कोई भीतीन यािक आप हिस्टि जोग और पी औंप बन सब्करणा किया है या इतनाchnya पर लूक्त सब्कराइब के लिए अंग्रेजी 75 नंबर का आएगा और आपको जो है हिंदी सस्क्रीट या फी उर्दू या फी कोई भी अन्य सब्विट में आपको 75 नंबर का पूछेगा या अगर आप क्या किये हैं तो क्या करेंगे आपको तो इंग्लिस तो आपको देना ही पड़ेगा 75 नंबर का क्या करना पड़ेगा हिंदी के जगह में उर्दू का एक्जाम देगा हूँ इस प्रकास से 75 प्लस 75 किता हो जागा देरसो नंबर का इसमें एक्जाम हो रहा है ओके यहां ता बात सभी को क्लियर हो चुका है अब देखिए इसमें क्या बोला गया है इसमें ध्यान से देखिए इसमें बोला गया है कि चेत्रिय या जनजाती भासा की परच्छा में परच्छातिय से यह अपेक्च्छा होगी तो यह अपेक्च्छा होगी कि सम्मधित भासा और इसके ब्याकरन की जानकरी होना आप मालते कुछ भी इजने लेते हैं तो उसमें आप जो बहुत अच्छी तरश से बात कर पाते हो क्यों कम्मिनिकेशन आप कर जी से ठीक होना चीव होता है तो यह होता है तो यह था हमारा क्या कुछ स्रीबर के बार में हम लोग देख लिए हैं क्या क्या बात बाते बोली गए थी यह भी हम लोग देख लिए ओके अब हम लोग में मुद्दे में आते हैं कौन से मुद्दे तुम देखिए हम अब यह देखते हैं कि यह जो निकाला है यह तो बात सही है लेकिन अब हमें यह भी जानना है कि exam होगा कब तो देखिए नियावली तो बन चुकी है तो नियावली बनने के बाद जो है जैसे कि गुग्ट सुत्र में मुझे पता चल रहा है कि September तरब September में क्या हो जाएगा आप लोग को notice निकाल देगा ठीक है जारकन टेट के लिए notice निकालेगा बात के लिए रहे एकदम निकलेगा फिर क्या होगा हो सकता है कि November या फिर December में जारकन टेट का एकजाम हो जाए लेकिन इससे पहले मुझे ये भी लग रहा है कि जो 26,000 जो टीचर का बाद का जो वेकनसी आने बाली है कि क्या खतियान बालों को कुछ लाप मिलेगा या फिर नहीं मिलेगा बात के लिए जो खतियान बाले हैं तो उनको क्या लाप मिल रहा है इसमें तो देखे पहले ये बोला गिया था कि जो जिसके पास 1932 या फिर 1924 के खतियान होगा वही क्या कर सकते हैं जारकन में नुक्री ले सकते हैं लेकिन इस नियावली में ये खतियान के बारे में कुछ बाते नहीं की गई है तो यानिके हमें ये बात पता चल रहा है कि क्या हो जाएगा कि अब जो भी नियावली बना है यह क्या हो रहा है यह जो है हमारा एकजाम लेटर बना है जैसे कि अगर कोई स्टूडेंट है ठीक कोई अगर इस्टूडेंट ने क्या किया है अगर वो 10 का एकजाम दिया है और 37 सा 12 का एकजाम दिया है कहां से जारकन से, वही क्या कर सकते हैं, हमारे इस ज्टेट का एक्चाम में क्या कर सकते हैं? अनिता नहीं हो पाएंगे. लेकिन आप लोग यह भी सकता है कि आपको पूछा जाए कि आप लोग का जो है यहां का इस्तानिय निवासी है या भी नहीं है इनके बारे में देखा जाएगा क्योंकि आप लोग जानते होंगे कि जेनरल बच्चे जो है जो जो जेनरल बच्चे हैं उनको एक्जाम में बंचित कर दिया जा सकता है कि अगर वे 10 और 12 का एक्जाम नहीं देते हैं तो लेकिन यहां के जो इस्तानिय निवासी है तो इस्तानिय निवासी किस आधार पर बनाए जाएगा ये भी सरकार सोच रही है कि 1932 से बनाए जाए या पि 1985 से बनाए जाए ठीक है तो इन सब चीजों के बारे में आप लोग भी अपना राय दे सकते हैं हमारी कमेंट सेक्शन में बात के लिए तो चलिए इस वीडियो में बस इतना ही ठीक है अधिक जानकर के लिए जारकन ट्रेट से संबंदीत कुछ भी अगर एडिमिशन पोसेस के लिए जानकर चाहिए तो डिस्क्रिप्शन में कुछ नंबर दिया आगया है उसमें आप वार्षिप के माध्यम से आप अपना पता कर सकते हैं तो चलिए हम लोग आगे मिलते हैं और अगर आप लोग कुछ भी अगर डाउट हो रहा है तो आप लोग क्या करेंगे आप लोग कमेंट सेक्शन में आए और अपने बातों को रखिए और हम अती के लिए इतना है सभी धन्यबाद जय हिंद